जय हिंद स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का हम सबके चैनल ईपीएस पर। स्टूडेंट कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास। आज करेंगे हम स्टूडेंट भारत का भौतिक स्वरूप। क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट? भारत का भौतिक स्वरूप। इसमें हमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, पहले ब्रीफ इंट्रोडक्शन उसका देती हूँ, देन कक्षा को स्टार्ट करते हैं। पहले पढ़ना है स्टूडेंट हमें पर्वत। क्या पढ़ना है? पर्वत। सेकंड पे पढ़ना है स्टूडेंट हमें मैदान। थर्ड पे पढ़ना है पठार। फोर्थ नंबर पे पढ़ेंगे तटीय मैदान। फिफ्थ नंबर पे पढ़ेंगे स्टूडेंट मरुस्थल और सिक्स्थ पे पढ़ेंगे द्वीप। क्या पढ़ेंगे? द्वीप। अब आप सभी सोच रहे होंगे कि मैम ये क्लास आपने पहले ली है, सर्कल सर्कल हो रखा है सब पे गोले गोले। जी हाँ स्टूडेंट, मैंने ये क्लास नाइट में शूट करी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो कक्षा डिलीट हो गई। देन मॉर्निंग में क्लास को शूट किया अगेन, तो उसमें क्या हुआ स्टूडेंट, वो वीडियो मेरी फ़ोन में सेव ही नहीं हुई, पता नहीं कुछ टेक्निकल एरर था क्या था, फिर उसको फ़ोन को ठीक किया। देन स्टूडेंट थर्ड टाइम ये वीडियो को मैं शूट कर रही हूँ, तो आराम से धैर्यपूर्वक आपको क्या करना है, कक्षा को देखना है, सारी चीज़ों को विद मैप अच्छे से पूरा समझाने का प्रयास करूँगी। तो स्टूडेंट बात करते हैं, पहला ही टॉपिक लेते हैं पर्वत। क्या आज पढ़ेंगे पर्वत के बारे में। स्टूडेंट पर्वत से कैसे क्वेश्चन बनते हैं स्टेट लेवल पीसीएस में और आईएएस में कैसे पूछे गए हैं, साथ साथ उनको भी मैं बताते हुए चलूंगी। पहला है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन स्टेट लेवल पीसीएस में डायरेक्ट पूछा गया था कि विश्व की, वर्ल्ड की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला का नाम बताइए कि विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला कौन सी है। तो तीन चार आपको ऑप्शन में दिए हुए थे, तो आपको ध्यान में रखना है स्टूडेंट, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला बताइए, तो आप क्या लगाएंगे स्टूडेंट? हिमालय। हिमालय स्टूडेंट विश्व की सबसे ऊंची क्या है? विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है हिमालय। अब स्टूडेंट हिमालय, अब आप सोचेंगे कि भाई हिमालय ये तो हमें पता चल गया कि भाई विश्व की सबसे ऊंची चोटी है हिमालय। अब इसका विस्तार, इसका जो विस्तार है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक है उस पर चर्चा करते हैं। तो स्टूडेंट मैप से समझते हैं इसको। हिमालय का विस्तार है स्टूडेंट जम्मू कश्मीर से लेके अरुणाचल प्रदेश तक, पूर्व में अरुणाचल प्रदेश तक। क्या कहाँ तक स्टूडेंट? जम्मू कश्मीर से लेके पूर्व में अरुणाचल प्रदेश तक किसका विस्तार है? हिमालय का विस्तार है। अब स्टूडेंट जो हिमालय का बहुत बड़ा हिस्सा है, हिमालय का बड़ा हिस्सा भारत से होकर ही गुजरता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि अगर कोई पूछ ले भाई हिमालय का सबसे बड़ा हिस्सा कहाँ से होकर गुजरता है, तो आप क्या बताएंगे कि भाई अपने भारत से होकर गुजरता है। हिमालय का सबसे बड़ा हिस्सा भारत से होकर गुजरता है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब स्टूडेंट बात करते हैं हिमालय की लंबाई की। किसकी बात करते हैं स्टूडेंट? हिमालय की लंबाई की बात करते हैं। स्टूडेंट हिमालय की लंबाई है 2400 किलोमीटर। कितनी? 2400 किलोमीटर। जो ये लंबाई है ना इसकी, जम्मू कश्मीर से लेके और अरुणाचल प्रदेश तक, तो कितनी लंबाई है? 2400 किलोमीटर। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे।
अब स्टूडेंट अभी हम पढ़ेंगे फिर अच्छे से विस्तार में हिमालय की जो पर्वत श्रृंखला है उसको कितने भागों में विभाजित किया गया है। अगर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि भाई जो हिमालय की पर्वत श्रृंखला है इसको ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो स्टूडेंट आप लगाएंगे चार, चार वर्गों में पूछ ले या चार पार्ट्स में पूछ ले, मतलब चार भाग पूछ ले या वर्ग पूछ ले, तो आप लगाएंगे। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए ना कि भाई जो हिमालय की पर्वत श्रृंखला है उसको कितने भागों में या कितने वर्गों में विभाजित किया गया है, तो आप क्या लगाएंगे स्टूडेंट, आप लगाएंगे आंसर फोर, फोर पार्ट्स में हिमालय की जो श्रृंखला है उसको विभाजित किया गया है। अब ये चार जो पार्ट्स है ये कौन-कौन से हैं उन पर चर्चा करते हैं, और स्टूडेंट यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो आपको कक्षा में अंत तक जुड़े रहना है, मैं आपसे अच्छे से मैं चीज़ों को समझाऊंगी। तो स्टूडेंट पहला ही भाग है ट्रांस हिमालय। पहले ही भाग को क्या कहते हैं, ट्रांस हिमालय। अब ये ट्रांस हिमालय कहाँ पर है, तो स्टूडेंट ये है ट्रांस हिमालय है, ये यहाँ से जम्मू कश्मीर से लेके अरुणाचल प्रदेश तक है ट्रांस हिमालय, ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। दूसरा है स्टूडेंट वृद्ध हिमालय। दूसरा क्या है, दूसरा है वृद्ध हिमालय, जिसे कि हम हिमाद्री हिमालय के नाम से भी जानते हैं। क्या है दूसरा, दूसरा है स्टूडेंट वृद्ध हिमालय, जिसे कि हम और किस नाम से जानते हैं, और नाम से जानते हैं हिमाद्री हिमालय से। तो स्टूडेंट पहले एक चीज मैं आपको बता दूं, आपको ना थोड़ा सा कोऑपरेट करके चलना है, आपको ना थोड़ा लाइट का यहाँ पर रिफ्लेक्शन दिख रहा होगा, तो उससे वैसे ही ज़्यादा इफेक्ट नहीं है क्योंकि मैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझा रही हूँ। तो आप साथ साथ नोट्स भी बना सकते हैं, और बोलती हूँ जहाँ पर दिख नहीं रहा ना तो वहाँ पर आप जैसे मैं बोलती हूँ ना तो साथ साथ नोट कर लेना, इसलिए मैं थोड़ा धीरे धीरे नॉर्मल स्पीड पे बोलती हूँ। तो स्टूडेंट ये मैं सेटअप खुद ही, अ, मतलब सेट करती हूँ, और बच्चे बोल रहे थे कि मैम सेटअप को थोड़ा चेंज करो, तो स्टूडेंट अभी मैं इतनी परफेक्ट नहीं हूँ कि मैं ये लाइटिंग वगैरह का अच्छे से करूँ, फिर भी जितना हो पा रहा है उतना कर रही हूँ, लेकिन इससे मुझे नहीं लगता कि इतना इफेक्ट हो रहा होगा, थोड़ा सा रिफ्लेक्शन है ये सर्कल में होगा, तो उसको जैसे मैं बोलती हूँ ना तो आपको चीज़ों को नोट कर लेना है, बाकी बाद में देखती हूँ थोड़ा चेंज करके कि ये रिफ्लेक्शन ना पड़े, लेकिन तब तक आपको कोऑपरेट करके चलना है। बात करते हैं स्टूडेंट, मैं बोल रही थी, अ, सेकंड है वृद्ध हिमालय। वृद्ध हिमालय को यहाँ से ऐसे क्वेश्चन बनता है कि भाई जो वृद्ध हिमालय है पर्वत, अ, जो हिमालय की पर्वत श्रृंखला है सेकंड वृद्ध हिमालय, इसे और किस नाम से जाना जाता है, या डायरेक्ट ये पूछ ले कि भाई वृद्ध हिमालय को और किस नाम से जानते हैं, तो आप लगाएंगे स्टूडेंट वृद्ध हिमालय को हिमाद्री हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है, वृद्ध हिमालय को हिमाद्री हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। थर्ड है स्टूडेंट लघु हिमालय। थर्ड क्या है, थर्ड नंबर पे आता है लघु हिमालय। अब स्टूडेंट इसको और किस नाम से जानते हैं, इसको जानते हैं मध्य हिमालय के नाम से। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि भाई लघु हिमालय को और किस नाम से जाना जाता है? तो आप लगाएंगे लघु हिमालय को मध्य हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। फोर्थ नंबर पर आता है स्टूडेंट शिवालिक हिमालय। क्या आता है? फोर्थ नंबर पे आता है शिवालिक हिमालय। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब मैंने चारों चीज बता दी आपको। अगर आपसे पूछ लिया जाए भाई जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है ऊपर से नीचे उसे कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो अभी आप क्या लगाएंगे ऑप्शन में? आप लगाएंगे आंसर फोर कि भाई फोर पार्ट्स में, फोर पार्ट्स में विभाजित किया गया है। पहला क्या है? पहला है ट्रांस हिमालय, सेकंड है वृद्ध हिमालय जिसे कि हम हिमाद्री हिमालय के नाम से भी जानते हैं, थर्ड है स्टूडेंट लघु हिमालय जिसे कि हम मध्य हिमालय के नाम से भी जानते हैं, फोर्थ है स्टूडेंट शिवालिक हिमालय। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब सोच रहे होंगे आपकी मैम इनकी लोकेशन क्या है, तो ट्रांस हिमालय तो मैंने बता दिया मैप में कहाँ पर लोकेटेड है। अब बात करते हैं स्टूडेंट लघु हिमालय की। तो स्टूडेंट लघु हिमालय ट्रांस हिमालय के नीचे ही है, ये है लघु हिमालय और ये है स्टूडेंट ये नहीं नहीं सेकंड नंबर पे मैंने भी आपको बताया ना, ये है वृद्ध हिमालय, ये थर्ड नंबर पे है लघु हिमालय, ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। और ये फोर्थ नंबर पे है स्टूडेंट, ये है शिवालिक हिमालय, ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। ट्रांस हिमालय, वृद्ध हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। अब स्टूडेंट आप सोच रहे होंगे भाई यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं, स्टेट लेवल पीसीएस में या आईएएस में यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेंगे। तो स्टूडेंट क्वेश्चन पहले मैंने बताया, डायरेक्ट आपसे स्टेट लेवल पीसीएस में यही पूछ सकते हैं कि भाई जो हिमालय श्रृंखला है उसको कितने पार्ट्स में विभाजित किया गया है या कितने वर्गों में विभाजित करके हम पढ़ते हैं, तो आप लगाएंगे कि भाई चार भागों में विभाजित किया गया है। अब यहाँ से और जैसे अगर हम आईएएस की बात करें तो वहां पर कैसे क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन वहां पर ऐसे आएंगे कि भाई जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है इसके जो चार भागों में विभाजित किया गया है ऊपर से नीचे क्रम लगाइए। तो ऊपर से नीचे आप क्रम कब लगाएंगे, जब आपको पता होगा कि भाई पहले आता है ट्रांस हिमालय, फिर आता है वृद्ध हिमालय जिसे कि हम हिमाद्री हिमालय के नाम से भी जानते हैं, थर्ड पे आता है लघु जिसे कि हम मध्य हिमालय के नाम से भी जानते हैं, और फोर्थ नंबर पर, फोर्थ नंबर पर स्टूडेंट क्या आता है, ये आता है शिवालिक, शिवालिक हिमालय। ये तो हो गया उत्तर से दक्षिण, ये तो हो गया उत्तर से, ये हो गया, मार्कर भी नहीं चल रहे, ये हो गया उत्तर से और दक्षिण, ठीक है। अगर उत्तर से दक्षिण आए तो आप ऐसे क्रम लगा देंगे, ट्रांस हिमालय, वृद्ध हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक। अगर आपसे थोड़ा घुमा के थोड़ा टफ क्वेश्चन बनेगा तो वो कैसे बनेगा कि भाई जो हिमालय श्रृंखला है उसका नीचे से ऊपर क्रम लगाइए, मतलब दक्षिण से उत्तर का क्रम लगाइए। तो आप कैसे लगाएंगे, आप पहले दक्षिण से उत्तर पूछ ले, दक्षिण से उत्तर, तो स्टूडेंट आप लगाएंगे, आप लगाएंगे पहले शिवालिक, फिर लघु, फिर वृद्ध और फिर ट्रांस हिमालय। जो पहले फर्स्ट नंबर पे था उत्तर से दक्षिण में, वो अगर आप दक्षिण से उत्तर के क्रम में लगाएंगे तो वो लास्ट में चला जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ये तो आप फाइंड आउट कर ही देंगे अगर आपको ये क्रम याद है ना कि भाई पहले ट्रांस हिमालय, फिर वृद्ध या हिमाद्री हिमालय, फिर लघु जिसे कि हम मध्य हिमालय के नाम से भी जानते हैं, फिर शिवालिक। अगर आपको ये क्रम याद है ना तो उत्तर से दक्षिण तो आप लगा ही दोगे, और अगर दक्षिण से उत्तर आ गया तो भी आप इजीली लगा दोगे कि भाई पहले शिवालिक आएगा, फिर लघु आएगा, फिर वृद्ध आएगा और फिर ट्रांस आएगा। तो स्टूडेंट ये तो हो गया कि भाई जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है उनका ऊपर से नीचे क्रम या उसको हम कितने भाग में विभाजित करके पढ़ते हैं। अब और क्वेश्चन कैसे बनते हैं उन पर चर्चा करते हैं। Then student कैसे क्वेश्चन बनता है चोटियों से? वर्तमान भारत में मौजूद, वर्तमान भारत में मौजूद सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। ये क्वेश्चन भी स्टूडेंट काफी महत्वपूर्ण है और यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। क्या है? क्योंकि ये काफी कंफ्यूजिंग है। ये है वर्तमान में भारत में मौजूद, वर्तमान में भारत में मौजूद सबसे ऊंची चोटी का हमें नाम बताना है। तीन चार ऑप्शन में देंगे, जैसे कि माउंट एवरेस्ट दे देंगे, कंचनजंगा दे देंगे और अपना के टू दे देंगे। तो आपको क्या लगाना है स्टूडेंट? आपको लगाना है कंचनजंगा। ये चीज़ आप स्टूडेंट ध्यान में रखेंगे कि वर्तमान में भारत में मौजूद सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। क्या है student? Kanchenjunga. Next question student कैसे बनता है? आप सभी को पता है, अगर आपने स्टेट लेवल के पीसीएस के 10 साल के पीवाईक्यू सॉल्व करे हैं या फिर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, जहां पर ज्योग्राफी आता है, जहां पर भारत का भूगोल आता है, आपने देखा होगा स्टूडेंट माउंट एवरेस्ट से बहुत क्वेश्चन बनते हैं कि जो माउंट एवरेस्ट है वो विश्व की कौन से नंबर की चोटी है। तो आपको ये स्टूडेंट ध्यान में रखना है, जो माउंट एवरेस्ट है ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भाई वर्ल्ड की, विश्व की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए, तो आप क्या लगाएंगे? Mount Everest. Mount Everest student विश्व की, वर्ल्ड की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। अब ये तो हमें पता चल गया कि भाई विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। अब अपने को ये नहीं पता कि भाई माउंट एवरेस्ट लोकेटेड कहाँ पर है, मतलब स्थित कहाँ पर है, कौन से देश में है माउंट एवरेस्ट। तो आपको ध्यान में रखना है स्टूडेंट नेपाल में। नेपाल में है स्टूडेंट, क्या है नेपाल में? नेपाल में है माउंट एवरेस्ट। ये आपको ध्यान में रखना है। माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है ये आपको ध्यान में रखना है, ये है नेपाल में। कहाँ पर है स्टूडेंट? ये है नेपाल में। अगर आपसे अब स्टूडेंट हमें ये पता चल गया कि जो माउंट एवरेस्ट ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, ये नेपाल में है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि भाई इसकी ऊंचाई कि, ऐसे कितनी है जो इसे विश्व की सबसे ऊंची चोटी माना जाता है। तो स्टूडेंट अगर हम बात करें माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई की, तो ये है 8848 मीटर। कितनी? 8848 मीटर। ये संख्या आप ध्यान में रखेंगे अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए। और स्टूडेंट यहाँ से क्वेश्चन बने हैं स्टेट लेवल पीसीएस में भी, और मैंने और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में देखा है, तो यहाँ से ना पूछ लेते कि भाई माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताइए, तो आपको याद होना चाहिए कि भाई माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो है 8848 मीटर। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। लेकिन अगर वर्तमान में पूछ ली जाए, अगर आपके ऑप्शन में 8848 दिया हुआ है तो आप यही लगा के आएँगे। लेकिन अगर ऑप्शन में दिया गया है कि भाई वर्तमान में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताइए तो स्टूडेंट आपको लगाना है 8850 मीटर। कितना? आठ हजार, आठ हजार आठ सौ ये लिख रखा है यहाँ पर, ये मैं मार्कर भी धोखा दे रहा है, आजकल सब उल्टा उल्टा हो रहा है। <laughs> ये मार्कर भी नहीं चल रहा, रुक जाओ देखते हैं। अगर आपसे स्टूडेंट अभी वर्तमान में पूछ ली जाए कि भाई माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताइए तो आप क्या लगाएँगे? माउंट एवरेस्ट की वर्तमान में ऊंचाई है 8850 मीटर। कितनी? 8850 मीटर। लेकिन ये तभी लगाएँगे आप जब आपको आठ हजार अड़तालीस, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऑप्शन में ना दिया हो। अगर 8048 ऑप्शन में दिया है ना और आठ हजार, आठ हजार आठ सौ पचास नहीं दिया तो आप आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर लगाएँगे। लेकिन अगर आपको दिया गया है कि वर्तमान में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताइए और आपको ऑप्शन में दिया है 8850 मीटर, तो आप 8850 मीटर राइट करके आएँगे। तो ये आपको चीज ध्यान में रखनी है। अब ये तो हो गया कि भाई माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊँची चोटी है, नेपाल में है, इसकी ऊंचाई भी जान ली। अब स्टूडेंट एक क्वेश्चन जो कि स्टेट लेवल पीसीएस में कई बार पूछा गया वो है कि भाई नेपाल में, नेपाल में माउंट एवरेस्ट चोटी को किस नाम से जाना जाता है? तो आप ध्यान में रखेंगे स्टूडेंट, नेपाल में जो माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊँची चोटी है उसको सागर माथा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है स्टूडेंट? सागर माथा के नाम से जाना जाता है। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। अब स्टूडेंट ये तो बात हो गई कि भाई जो चोटी है वर्तमान में भारत में मौजूद सबसे ऊँची चोटी पूछ ले तो आप कंचनजंगा लगा देना, और विश्व की सबसे ऊँची चोटी पूछ ले तो आप क्या लगाएँगे? आप लगाएँगे माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है, मतलब कौन से देश में है और वहाँ पर उसको किस नाम से जाना जाता है, उसकी वर्तमान में ऊंचाई कितनी है, तो ये सब मैंने बता दिया। मूव करते हैं नेक्स्ट पर। नेक्स्ट स्टूडेंट यहाँ से पर्वतों से कैसे क्वेश्चन बनते हैं उस पर चर्चा करते हैं। क्वेश्चन बनता है सिंधु नदी और सतलज, सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच का जो क्षेत्र होता है उसको क्या कहा जाता है? तो स्टूडेंट ये कहा जाता है कश्मीर या पंजाब हिमालय। अब आप सोचेंगे कि भाई सिंधु और सतलज नदी है कहाँ पर, ये मैंने नदियों के टॉपिक में आपको करा रखा है, लेकिन अभी हम पर्वत पढ़ रहे हैं तो मैं आपको बता देती हूँ। सिंधु नदी है स्टूडेंट यहाँ पर, सिंधु नदी इधर पाकिस्तान से होते हुए यहाँ गिर जाती है ना अरब सागर में, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर पूछा है कि भाई सतलज और सत वो सॉरी सिंधु सिंधु नदी और सतलज के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो कहते हैं कश्मीर और पंजाब हिमालय। ये कहाँ पर है? सिंधु स्टूडेंट यहाँ पर है और सतलज है यहाँ पर। अब ये कह रहे हैं कि जो ये इसके बीच का क्षेत्र है इसको क्या कहते हैं? तो स्टूडेंट इसको कहते हैं कश्मीर या पंजाब हिमालय। क्या कहते हैं? कश्मीर या पंजाब हिमालय। ये चीज तो आपको याद हो गई। अब इसकी लंबाई से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कई बार कि भाई इनके जो ये बीच की लंबाई है कश्मीर और पंजाब हिमालय के, जो इन सिंधु और सतलज के बीच की लंबाई है, जिसको भी कि हम कश्मीर या पंजाब हिमालय कहते हैं, इसकी लंबाई कितनी है? तो आप ध्यान में रखेंगे 560 मीटर इसकी लंबाई है स्टूडेंट, 560 किलोमीटर। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। अब स्टूडेंट ये तो हो गई जो सिंधु और सतलज नदी के बीच का क्षेत्र है उसकी बात। अब बात करते हैं स्टूडेंट सत, सतलज और काली नदी के बीच में। क्या स्टूडेंट सतलज और काली नदी के बीच के क्षेत्र को क्या कहते हैं? ये है स्टूडेंट सतलज नदी और ये है काली नदी। ये कह रहे हैं कि भाई जो इसके बीच का ये क्षेत्र है इसको किस नाम से जाना जाता है? तो स्टूडेंट अगर आपसे पूछ ले कि सतलज और काली नदी के बीच के क्षेत्र को किस नाम से या क्या कहते हैं या क्या उस क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है, तो आप लगाएंगे कुमायूं हिमालय। जो स्टूडेंट ये सतलज और काली नदी के बीच का क्षेत्र है इसको जानते हैं, इसको कहते हैं कुमायूं हिमालय। क्या? कुमायूं हिमालय। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं इसकी लंबाई की कि भाई जो ये लंबाई है कुमायूं हिमालय की, ये जो कुमायूं हिमालय है इसकी लंबाई कितनी है? तो ये है 320 किलोमीटर। कितनी है? 320 किलोमीटर। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट पे, जो कि है काली और तीस्ता। काली और तीस्ता के बीच की लंबाई। काली नदी स्टूडेंट यहाँ पर है और तीस्ता नदी यहाँ पर है। तो पूछ रहे हैं कि भाई जो ये इसके बीच का क्षेत्र है इसको क्या कहते हैं? तो ये आपको ध्यान में रखना है, इसको कहते हैं स्टूडेंट नेपाल हिमालय। काली नदी और तीस्ता नदी के जो बीच का क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं नेपाल हिमालय। अब बात करते हैं इसके जो नेपाल हिमालय है इसकी लंबाई की कि भाई जो ये नेपाल हिमालय है इसकी लंबाई कितनी है? तो स्टूडेंट आप ध्यान में रखेंगे 800 किलोमीटर। कितनी लंबाई है स्टूडेंट? 800 किलोमीटर। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। अब स्टूडेंट बात और ये भी ध्यान रखेंगे, अगर ये पूछ ले कि भाई इनमें सबसे ज़्यादा लंबाई किसकी है, तो स्टूडेंट ये नेपाल हिमालय की ही है। ये है 800 किलोमीटर। 800 किलोमीटर नेपाल हिमालय की क्या है? लंबाई है। और ये किसके बीच में है? काली और तीस्ता नदी के बीच में ये स्थित है। ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। मूव करते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट पे, जो कि है तीस्ता। तीस्ता नदी, तीस्ता कहाँ पर है? तीस्ता नदी ये रही। तीस्ता और दिहांग, दिहांग ये अरुणाचल प्रदेश में। तीस्ता और दिहांग के जो ये बीच का क्षेत्र है इसको किस नाम से जाना जाता है या क्या कहा जाता है? तो स्टूडेंट ये कहा जाता है असम। क्या? असम। असम यहाँ पर बीच में है ना, तो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। इसको कहा जाता है असम हिमालय। इसकी लंबाई कितनी है स्टूडेंट? इसकी लंबाई है, इसकी लंबाई है 720 किलोमीटर। कितनी है? 720 किलोमीटर। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। तो स्टूडेंट ये था आज का क्या पर्वत का टॉपिक जो कि हम पढ़ रहे हैं भारत का भौतिक स्वरूप। इसमें आज हमने करा पर्वत, कल की क्लास में करेंगे स्टूडेंट हम मैदान। और स्टूडेंट अगर क्लास आपको अच्छी लगे तो कक्षा को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और अगर आपने अपने channel E P S by Preeti Singh को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन नहीं दबा रखा है तो ऑल बेल आइकन दबा ले। उससे क्या होगा, जब भी मैं अपनी वीडियो शूट करके डालूंगी सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, कानों में लीड लगानी है, पेन पेपर उठा लेना है और साथ साथ स्टूडेंट क्या करना है, आपको नोट्स तैयार करते हुए चलना है। और अगर आप नोट्स तैयार नहीं करना चाहते तो उसकी भी टेंशन ना लें। सैटरडे है कल स्टूडेंट, कल मैं नाइट तक जैसे भी मुझे टाइम मिलता है दो तीन बजे स्टूडेंट मैं सारे ज्योग्राफी की मैंने जितनी क्लास ली है उसकी सारी पीडीएफ मैं आपको उपलब्ध करा दूंगी। तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं अपना TELEGRAM LINK डाल दूंगी, उससे आपको ज्वाइन होना है। कल कल हंड्रेड परसेंट ये मेरा वादा है आपसे, कल आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। आप सोच रहे होंगे कि मैम हर वीडियो में बोलते हैं कि आपको नोट्स मिल जाएंगे, नोट्स नहीं मिल रहे हैं एक डेढ़ हफ्ते से, तो दोस्तों उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। आप सभी को पता है स्टूडेंट ये सारी चीज़ें मैं अकेले मैनेज करती हूँ और इतना आसान नहीं होता है वीडियो शूट करना, कंटेंट तैयार करना, दिन रात स्टूडेंट इसी में निकल जाता है। और जैसे कि ये टेक्निकल एरर, कल से मेरा मतलब ऐसे दिमाग बहुत ज़्यादा अपसेट हो गया था क्योंकि तीन बार मैं ये ये वीडियो शूट कर चुकी हूँ भारत के भौतिक स्वरूप के, और तीनों बार ये वीडियो कभी तो एक बार डिलीट हो गई है, एक बार ये गैलरी में सेव नहीं हुई और एक बार कुछ टेक्निकल एरर की वजह से नहीं हुई। फिर मैंने ये वीडियो शूट करी, तो I hope अब कोई इशू नहीं होगा। तो कई बार ऐसा भी होता है कि हमें तीन चार बार वीडियो को शूट करना होता है और स्टूडेंट इसको एडिट करना और फिर इसको मिटो के अभी मेरे को करंट अफेयर की क्लास लेनी है, इसको लिखने में स्टूडेंट डेढ़ से दो घंटा निकल जाता है। कंटेंट तैयार करने में ही एक क्लास को चालीस मिनट की, अगर आधे घंटे की क्लास ले रहे हैं, चालीस मिनट की ले रहे हैं, तो दो तीन घंटे कंटेंट तैयार करने में निकल जाते हैं। तो अगर मैं दो क्लास लेती हूँ स्टूडेंट डेली की, वैसे डेली की मैं दो क्लास लेती ही हूँ, तो उसमें ही मेरे सात से आठ घंटे निकल जाते हैं। तो आप सोच सकते हो टेक्निकल एरर हो जाए तो अगेन वीडियो को शूट करो फिर से करना, मतलब बहुत ही <laughs> कहते हैं ना एक तो बर्डन का काम है, तो इतना इजी नहीं होता है, बहुत मुश्किलों से ये क्लास शूट होती है। लेकिन ये कोई इशू नहीं है, ये लाइफ में चलता ही रहता है। लेकिन सबसे ज़्यादा वही होता है, पूरी एनर्जी के साथ इंसान पढ़ाता है और जब पता चलता है ना वीडियो शूट नहीं हुआ, सच में एकदम मत्था हिल जाता है। लेकिन फिर भी माइंड को शांत करते हैं, अगेन उसी एनर्जी को लाते हैं और कोशिश करते हैं कि बच्चों को सारी चीज़ें एकदम सरल भाषा में समझाई जाए। तो ये स्टूडेंट धन्यवाद। अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर की क्लास में।